क्या हुआ? जब अचानक अयोध्या पहुँचा, सैकडो नागों का जुंड, इनका संबंध नाग लोक से बताया जा रहा है. आखिर राम मंदिर, प्राण प्रतिष्ठा से पहले अचानक इतने सारे चमतकार क्यों हो रहे हैं? सबसे पहले गिद्धों का जुंड राम मंदिर के आसपास दिखाई दिया, जिसे जटायू के वन्शज कहा जा रहा है, लोग इनकी पूजा कर रहे हैं, इसके बाद कुछ भालू अयोध्या में अचानक से देखे गए, जो की जामवंत का प्रतीक है, लेकिन अब एक ऐसा चमतकार देखने को मिल रहा है, जो अयोध्या के लोगों के लिए ही खत्रा साबित हो रहा है, आज की वीडियो में बहुत बड़े रहस्य से परदा उठने वाला है, आखिर राम जी का नागों के साथ क्या संबंध है, आखिर प्रान प्रतिष्ठा से पहले इतने सारे नाग एक के बाद अयोध्या में क्यों निकल रहे हैं वो भी अलग-अलग प्रजाती के एल आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी एक सच्चे सनातनी हैं, तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जैश्री राम जरूर लिखें यह तारीख कोई आम तारीख नहीं है, बलकि इसके पीछे बहुत ही खास महत्व छिपा हुआ है, आखिर राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के लिए 22 जनवरी का समय ही क्यों चुना गया, इसके पीछे का रहस्य जानकर आपके भी होश उड़ जाएंगे, त्रेता साथ ही यह भी माना जा रहा है कि इस शुभ मुहूर्त में राम लल्ला की प्राण प्रतिष्ठा करने से प्रभुश्री राम सदैव मूर्ति के अंदर विराजमान रहेंगे, लेकिन जैसे जैसे प्राण प्रतिष्ठा का समय नस्दीक आ रहा है, वैसे वैसे अलग-अलग के नाग अचानक ही अयोध्या में प्रकट हो रहे हैं, जो की अयोध्या वासियों के लिए खतरा बनते जा रहे हैं, लेकिन गिद्धों का और भालूं का संबंध तो प्रभुश्री राम से बताया जाता है, उन्होंने रामायन में उनकी सहायता भी की थी, लेकिन इन नाग प्रभुश्री राम के साथ क्या संबंध है, आज की वीडियो में इस रहस्य से परदा उठने वाला है, चौकाने वाली ये है कि इन में दो प्रजाती के नाग अलग-अलग शेत्र में बार-बार निकल रहे हैं, जिनका संबंध वासुकी और तक्षक नाग के साथ जोड़ जा रहा है, ऐसा कहा जाता है, प्रभुश्री राम के भाई लक्षमन साक्षात अनंत शेशनाग का रूप है, और वासुकी नाग, तक्षक नाग और शेशनाग तीनों ही आपस में भाई है, जिसमें तक्षक और वासुकी नाग पाताल में निवास करते हैं, और शेशनाग बैकुंट में भगवान विश्णु की सेवा करते हैं तो अंदाजा लगाया जा रहा है कि जब प्रभूश्री राम अपने भाई लक्ष्मन यानी शेशनाग और माता सीता के साथ अयोध्या धाम पहुँच रहे हैं तो क्या शेशनाग के दोनों भाई पाताल में से उनसे मिलने के लिए बार बार प्रकट हो रहे हैं दोस्तों ये रहस से बहुत बड़ा है क्योंकि अयोध्या के क्षेत्र से जब एक सांप को पढ़कर सुरक्षित इलाके में छोड़ा जाता है तो वही सांप पुनह राम मंदिर परिसर में भी देखा जाता है जिस से कई बार मजदूरों को भी काम करने में भय महसूस होता है लेकिन जय श्री राम का नाम उन्हें हिम्मत देता है आप भी नीचे कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखे लेकिन दोस्तों, प्रभू श्री राम का नाग लोक के वीडियो के साथ क्या संबंध है वो सच्चाई जानकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी क्योंकि पूरे घटना क्रम को मल्टी वर्स के साथ जोड़ कर देखा जा रहा है जिसे हिंदी में स्रिष्टी चक्र कहते हैं मल्टी वर्स की सच्चाई जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे जिस संसार में हम रहते हैं, वो स्रिष्टी व विनाश के चक्र से गुजरती है इस संसार के प्रत्येक स्रिष्टी चक्र को एक कल्प कहा जाता है। हर कल्प के चार युग या चार भाग होते हैं। दूसरे भाग या त्रेता युग में राम अयोध्या में जन्म लेते हैं। और रामायन करके फिर से बैकूंट लौट जाते हैं। यानि कि अगर आप इस प्रिथ्वी पर अपना जीवन यापन कर रहे हैं, आप जो घटना कर रहे हैं, वही बराबर घटना आएं। किसी और यूनिवर्स या कल्प में आपके ही रूप के साथ पुनह होने वाली है या फिर हो चुकी है। आगे मल्टी वर्स की सच्चाई को साबित करने के लिए एक ऐसी पौरानिक घटना आपको बताएंगे, जिसे जानने के बाद आपको भी मल्टी वर्स की सच्चाई पर यकीन होने लगेगा। इस दुनिया में केवल तीन विद्वानों को मल्टी वर्स को देखने की और उनमें जीने की, टाइम ट्रैवल करने की इजाज़त दी गई है। महा भारत देखी हैं। वह कल्प के अंत तक अपने शाश्वत स्वरूप में जीवित रहेंगे। भगवान राम ने ही काक भुशुंडी को अमर बनाया था। कोय के रूप में अपने एक जन्म के दौरान काक भुशुंडी की मुलाकात बालक राम से हुई। प्रभु खेल काक भुशुंडी ने भगवान राम से दूर उड़ना बंद कर दिया और उनके पास लौट आये। काक भुशुंडी ने भगवान राम को नपहचानने के लिए क्षमा मांगी। भगवान ने उन्हें दिव्य मुस्कान दी और काक भुशुंडी से उनकी इच्छा पूछी काक भुशुंडी ने कहा कि वह भगवान राम के प्रती अपनी भक्ती हमेशा हमेशा के लिए करना चाहते हैं। कि उन्हें भगवान राम के निकट रहने का अवसर मिलता। जब भी भगवान राम का जन्म होता है वह अयोध्या जाते हैं और भगवान राम को एक बच्चे के रूप में बड़े होते और खेलते हुए देखते हैं। यह भी हो सकता है काकभु शुंडी अयोध्या में भी हाल फिलहाल मौजूद हो और राम मंदिर के निर्मान कार्य को अपनी आखों से देख रहे हो। यानि कि यह तीनों विद्वान अपनी मर्जी से किसी विकल्प यानि यूनिवर्स में जा सकते हैं। टाइम ट्रेवल कर सकते हैं। और अयोध्या में अचानक से नागों का प धार हो जाता है। लेकिन कई लोग होंगे जो अभी भी मल्टी वर्स यानि स्रिष्टी चक्र को मानने को तैयार नहीं होंगे। लेकिन आगे हमें कैसे कहानी एक ऐसी सची कहानी आपको बताने जा रहे हैं। जिसका संबंध रामायन से जुड़ा है और इसे जानकर आपको विश्वास हो जाएगा कि मल्टी वर्स वास्तव में होता है, जिस तरह दुनिया में आने वाला हर इंसान की मृत्यू निश्चित होती है। उसी तरह इंसान रूप में जन्म लेने वाले भगवान के अवतारों का भी इस धर्ती पर एक निश्चित समय है। वो समय समाप् त्याग करके अपने लोग वापस लोटना पढधा था। उसी प्रकार भगवान श्री राम भी इस लोग को छोड़ कर वापस विश्नुलोग गए। भगवान श्री राम के मृत्यू में सबसे बढ़ ही बाधा उनके प्रिय भक्त हनुमान थे। क्योंकि हनुमान के होते यम की इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो राम के पास पहुँच चुके लेकिन स्वयम श्री राम से इसका जो हल निकाला वो मल्टिवर्स यानि स्रिष्टी चक्र के साथ जुड़ा हुआ है। एक दिन राम जान गए कि उनकी मृत्यू का समय हो गया था। वह जानते थे कि जो ज योध्या में प्रवेश करने से डरते थे क्योंकि उनको राम के परम भक्त और उनके महल के मुख्य प्रहरी हनुमान से भय लगता था। यम के प्रवेश के लिए हनुमान को हटाना जरूरी था। इसलिए राम ने अपनी अंगूठी को महल के फर्ष के एक छेद में से गिर वह छेद केवल छेद नहीं था, बलकि एक सुरंग का रास्ता था, जो सापों के नगर नाग लोक तक जाता था। हनुमान नागों के राजा वासुकी से मिले और अपने आने का कारण बताया। वासुकी, हनुमान को नाग लोक के मध्य में ले गए, जहां अंगूठियों का पहाड जैसा धेर लगा हुआ था। वास्तव में वो सारी अंगूठियों जो उस धेर में थी, सब एक ही जैसी थी। इसका क्या मतलब है? वह सोच में पड़ गए। जिस संसार में हम रहते हैं, वो शुरू भी होता है, और प्रलय के साथ उसका अंत भी हो जाता है। प्रत्येक कल्प में चारो युग आते हैं और समाप्त भी होते हैं, और हर सतयुग के अंत में एक वानर इस अंगूठि का पीछा करता है, और प्रिथ्वी पर राम मृत्यू को प्राप्त होते हैं। इसलिए यह सैकडो हजारों कल्पों से चली आ रही अंगूठियों का धेर है। सभी अंगूठियां वास्तविक हैं, अंगूठियां गिरती रहीं और इनका धेर बड़ा होता रहा। भविश्य के रामों की अंगूठियों के लिए भी यहां काफी जगह है। हनुमान जान गए कि उनका नाग लोक में प्रवेश और अंगूठियों के परवत से साक्षाथ कोई आकस में घटना नहीं थी। यही माल्टी वर्स का रहस्य था, यह राम जी का उनको समझाने का मार्ग था कि मृत्यू को आने से रोका नहीं जा सकेगा। राम मृत्यू को प्राप्थ होंगे, संसार समाप्थ होगा। लेकिन हमेशा की तरह संसार पुनह बनता है और राम भी पुनह जन्म लेंगे। इस घटना के बाद प्रभुश्री राम सर्यू नदी में समाहित हो गया। इसा कह जाता है, अयोध्या में जतने भी रहिवासी रह रहे थे, वह सभी देवी देवताओं के ही अंश थे, जो प्रभुश्री राम की लीला को अपनी आँखों से देखने के लिए अयोध्या मे रहवासियों की तरह रह रहे थे जब रामायन काल पूरा हुआ तो वह भी प्रभुश्री राम के साथ अपने अपने धाम लोट गए मात्र अयोध्या का भूभाग ही बच गया और वर्षों तक यह भूमी यूँ ही पड़ी रही बाद में श्री राम के पुत्र महाराज कुष ने अयोध्या को फिर से बसाया इसका वर्णन कालिदास के ग्रंथ रघुवंश में मिलने की बात कही जाती है रामायन के अनुसार कुष ने ही सर्व प्रथम पत्थरों के खंभों वाले मंदिर का अपने पिता श्री राम की पूज जन्म भूमी पर निर्मान करवाया वहीं जैन परंपराओं के मुताबिक अयोध्या को रश्बदेव ने फिर से बसाया था भविश्य पुराण के अनुसार उज्जैन के महाराज विक्रमादित्य ने इसा पूर्व में एक बार फिर से दूसरी बार उजड़ चुकी अयोध्या का निर्मान करवाया धार्मिक ग्रंथों के अनुसार उन्होंने अयोध्या में सर्यू नदी के लक्ष्मन घाट को आधार बनाकर 360 मंदिरों का निर्मान करवाया था वे भगवान विष्णू के परम भक्त थे और इसलिए उन्होंने ही श्री राम जन्म भूमी पर एक भव्य मंदिर का निर्मान करवाया था हिंदू पक्ष का दावा रहा है कि बाबर से पहले भी 1333 में मुस्लिम आक्रमनकारी सालार मसूद ने जन्म भूमी मंदिर को ध्वस्त कर दिया था अयोध्या में राम जन्म भूमी मंदिर पर विवाद की कहानी की 1528 से शुरू हुई हिंदूों का दावा रहा है कि मुगल आक्रमनकारी बाबर ने उस पवित्र जगह को तोड़ कर उस पर मस्जिद का निर्मान करवा दिया अयोध्या राम जन्म भूमी बाबरी मस्जिद विवाद पर अपना एतिहासिक फैसला देते समय सुप्रीम कोट ने उन सिख ग्रंथों को भी अहम सबूत माना है जिसके मुताबिक सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव जी आक्रमनकारी बाबर के भारत आने से पहले ही भगवान राम की जन्म भूमी के दर्शन के लिए अयोध्या पहुँचे थे गुरु नानक देव जी 1510 से 1511 के बीच अयोध्या आये थे जबकि बाबरी मस्जिद 1528 में बनाई गई थी इतिहासकारों के अनुसार वहाँ पर बाबर के कहने पर उसके एक सूबेदार ने मस्जिद का निर्मान करवाया था 23 दिसंबर 1949 को राम जन्म भूमी मंदिर के इतिहास में एक बार से जबरदस्त मोड आ गया उस दिन रामलला की प्रतिमा मस्जिद के अंदर अचानक से विराज मान पाई गई ये विवाद इतना बढ़ा कि आखिरकार ततकालीन सरकार उस धांचे को विवादित मान कर उस पर ताला लगवा देना पड़ा धांचे के अंदर नमाज रुख गई लेकिन बाहर राम चबूतरे और परिसर के बाकी हिस्सों में पूजा अर्चना निरंतर चलती रही 6 दिसंबर 1922 को अयोध्या में राम जन्म भूमी आंदोलन से जुड़े लाखों कार सेवक जुटे थे उन्होंने ही उस विवादित धांचे को ध्वस्त कर दिया भगवान राम लल्ला धांचे से निकल कर अस्थाई टेंट में आ गए यानि की राम मंदिर का इतिहास बहुत बड़ा है कई लोगों के संघर्ष की कहानी है और कई कार सेवकों के बलिदान का प्रतीक है भले ही हम इस संघर्ष में भाग नहीं ले सके लेकिन ये हमारा सौभाग्य है कि हम राम मंदिर को बनता हुआ अपनी आँखों से देख रहे है अगर आज की ये खास वीडियो आपको पसंद आई है तो सचे सनातनी इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें हर हर महादेव